आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी और एकदम crispy cheesy cheese corn samosa. बनाने में एकदम आसान है, झटपट से बनकर तैयार हो जाता है ये और खाने में बाहर से क्रिस्पी और अंदर से चीज़ी बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा आप भी इसे और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम इसकी स्टफिंग बनाएंगे और इसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ सौ ग्राम कद्दूकस किया हुआ Paneer और साथ ही मैं इसमें डाल देंगे तकरीबन सत्तर ग्राम कद्दूकस किया हुआ मोज़रेला यानी कि Pizza Cheese और थोड़ी सी सब्जियां ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। तो तकरीबन तीन से चार बड़े चम्मच मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और पाँच से छः बड़े चम्मच Corns. सब्जियों की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे थोड़ा मिक्स करेंगे और अब हम इसमें सीजनिंग ऐड करेंगे। तो एक छोटा चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेंगे, बट ध्यान रखिएगा कि चीज़ में भी नमक है। और दो छोटे चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ Oregano और एक छोटा चम्मच Red Chilli Flakes. तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस स्टफिंग तैयार है। इसके बाद अब हम चलेंगे अपने अगले प्रोसेस में। तो इसके लिए सबसे पहले हम मैदे का ना एक थिक सा पेस्ट बनाएंगे जो हमारे ब्रेड के ऊपर एज ए ग्लू काम करेगा। तो इसके लिए तीन बड़े चम्मच मैदा लिया मैंने, जिसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक थिक पेस्ट बना लेंगे। तो हमारा ये मैदे का पेस्ट तैयार है, आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी। तो बिल्कुल ऐसा पेस्ट बनाना है हमें। और इसके बाद अब हम लेंगे एक Bread Slices और मैंने यहाँ पर ये White ब्रेड ली है, आप इसकी जगह Brown ब्रेड ले सकते हैं। बस जो भी ब्रेड यूज़ करेंगे ना वो एकदम फ्रेश लीजिएगा ताकि उसे बेलना आसान रहे। तो सबसे पहले हम अपनी इस ब्रेड को इस तरह से पतला पतला सा बेल लेंगे। और पहले मैंने इसके साइड्स को कट नहीं किया है, तो पहले हम इसे अच्छे से पतला बेल लेंगे और फिर इसकी साइड्स को कट करेंगे। तो इस तरह से ब्रेड को अच्छे से पतला बेल लिया मैंने। और इसके बाद अब हम इसकी साइड्स को रिमूव कर देंगे। तो उसके लिए चाकू से कट कर सकते हैं आप, मैं पिज़्ज़ा कटर यूज़ कर रही हूँ। और इन ब्रेड की साइड्स को ना आप फेंकेगा नहीं, इसे आप बाद में क्रम्स बनाकर किसी भी snacks में यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से इसकी साइड्स को रिमूव करने के बाद अब इसके ये जो साइड के चारों कॉर्नर्स हैं ना, इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये चारों साइड्स को भी हटा देंगे। और इसके बाद अब हमारे पास ये जो ब्रेड की स्लाइस है इसे हम इस तरह से सेंटर से कट करेंगे। तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी। तो अब सबसे पहले हम एक शीट को यूज़ करेंगे। और अब हम क्या करेंगे कि ये जो ग्लू यानी कि मैदे का पेस्ट हमने बनाया था ना, इसे हम इस साइड पर लगाएंगे। तो इस तरह से पहले इस पेस्ट को लगा देंगे और फिर इसे उठाकर इस तरह से फोल्ड करते हुए दोनों साइड्स को आपस में चिपका देंगे। तो बिल्कुल जैसे हम समोसे को फोल्ड करते हैं वैसे ही बना रहे हैं आज हम इसे। तो बिल्कुल अच्छे से चिपकाइएगा इसे कॉर्नर से लेकर एंड तक, ताकि जब हम इसे तेल में तलेंगे ना तो ये खुले नहीं।
तो इस तरह से एक पॉकेट बन गई है हमारे पास और इसके सेंटर में अब हम फिल कर देंगे अपनी स्टफिंग को। तो इस तरह से थोड़ी सी स्टफिंग डाल के इसे अंदर की तरफ प्रेस कर लेंगे, थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे इसे। और फिर इसके ऊपर ये जो साइड्स बच गई हैं इस पर भी हम अंदर की तरफ मैदे का पेस्ट लगा देंगे। तो ये जो पेस्ट है ना, ये बेसिकली हमारी सारी साइड्स को अच्छे से सील करने में हेल्प करेगा। तो ये पेस्ट लगा के हम इन सारी साइड्स को इस तरह से आपस में चिपका देंगे। तो बिल्कुल जैसे हम samosa बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बना रहे हैं इसे भी हम। तो इसे अच्छे से सील करिएगा ताकि ये बिल्कुल भी खुले नहीं। तो बस इसी के साथ हमारा ये एक samosa तैयार है। इसी तरह से बाकी के समोसे बना लेंगे। और इस तरह से समोसे बनाना अगर आपको थोड़ा मुश्किल लगे तो आप इसकी जगह किसी भी और शेप में बना सकते हैं इसे। चाहे तो इस तरह से रोल्स की शेप दे दीजिएगा या फिर ट्रायंगल की शेप में बना सकते हैं। तो अपनी मनचाही किसी भी शेप में आप इन cheese corn rolls को बना सकते हैं। तो मैंने ये थोड़े से समोसे बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए तेल को मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल का टेम्परेचर चेक करेंगे अब हम। तो आप देख रहे हैं कि डालते ही इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं। तो तेल हमारा काफ़ी अच्छे से गर्म है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपने ये समोसे और इसे अब हम मीडियम फ्लेम के ऊपर फ्राई कर लेंगे तब तक जब तक ये पूरे अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन Brown ना हो जाए। और इतनी देर में अंदर का जो चीज़ है ना, ये भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। अच्छा, अगर आप इस तरह से इन्हें फ्राई नहीं करना चाहते तो आप इन्हें बेक भी कर सकते हैं या फिर आप इन्हें एयर फ्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा यमी बनते हैं। तो थोड़ी देर तक इन्हें फ्राई करने के बाद अब आप देख रहे हैं कि ये बहुत ही अच्छे से गोल्डन Brown हो गए हैं। तो इसे अब हम निकाल लेंगे एक टिश्यू टाल पर। तो आप देख रहे हैं कि कितना अच्छा गोल्डन Brown कलर आया है इनके ऊपर और बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी बने हैं ये। तो बस इसी तरह से बाकी के समोसों को फ्राई कर लेंगे। तो इसी के साथ तैयार है हमारे ये एकदम crispy cheese corn samosa. आप देख रहे हैं कि कितने यमी लग रहे हैं ये देखने में। बाहर से ये एकदम क्रिस्पी है और अंदर से चीज़ बहुत ही ज़्यादा यमी बनते हैं ये। तो ज़रूर ट्राई करिएगा आप भी इस रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करें। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।